तैयारिया करावल बहुत बात नईखे, जॉब छोड़ के करावल बहुत बात होला। मैथवा बनावल बहुत बात नईखे, जल्दी बनावल बहुत बात होला। नमस्कार, मैं सत्यप्रकाश अग्निजा प्रेप पे आपका यूट्यूब के इस दुनिया में आपका वेलकम करता हूं। तो देखिए, ये है थोड़ा सा मेरे बारे में कुछ जानकारी, और यहाँ पे हाँ ठीक है, तो इसको हम छोटा कर देते हैं। और ये है I have clear following exams, name is Satya Prakash, S S C G L 2019, और ये है मेरा रोल नंबर, सीपीओ वगैरह वगैरह। आप जो है रोल नंबर डालकर चेक कर सकते हैं। फाइनल वाले में चेक आपको नहीं करना है, जीडी वाला और सीपीओ वाला आप फिजिकल जो लिस्ट आया है उसमें चेक नहीं कीजिएगा। टायर वन का जो रिजल्ट आया था उसमें आप चेक करेंगे तो आपको मिलेगा, ठीक है। तो चलते हैं टू दी पॉइंट। यहाँ पे हम लोग बात करते हैं कि क्या यहाँ पे देखिए, इस क्लास में हम बात करेंगे एवरेज से रिलेटेड कुछ वो सवाल जो हमेशा एग्जाम में बार-बार जो है रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट जाने से पहले हम आपको बता दें कि जैसे इस सवालों को करना कैसे है। हम तो कहते हैं कि इन टाइप के सवालों को बनाना भी नहीं है, पेन भी नहीं उठाना है और आप कर देंगे सॉल्व, आंसर कौन है उस पर क्लिक करना है सीधे, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे पांच क्रमागत संख्याओं का औसत x है, यदि अगली दो संख्याओं को शामिल कर लिया जाए तो औसत में क्या परिवर्तन होगा। तो देखिए अगली कै को संख्या शामिल किया है, अगली दो संख्या शामिल किया है, दो का आप आधा कर दीजिए, दो बटा दो कितना आएगा एक। तो औसत में बस एक की वृद्धि होगी और यही हो जाएगा हमारा आंसर। बस ऐसे करना होता है, कुछ इसमें एक्स वाई वगैरह मानने की जरूरत नहीं है। आगे चलते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो है पांच क्रमांक डालने के बजाय निन्यानवे कर दिया है और एक्स के जगह पे यहाँ पे पचास कर दिया है, तो कोई नहीं, इसको भी सॉल्व करते हैं। निन्यानवे क्रमागत संख्याओं का औसत पचास है, यदि अगली पांच संख्याओं को शामिल कर लिया जाए तो औसत में क्या परिवर्तन होगा, ठीक है। देखिए अगली कै को संख्या शामिल किया है, अगली पांच संख्या शामिल किया है, पांच का आधा करेंगे my dear तो कितना होगा, आप बोलेंगे 2.5 होगा, 2.5 ही ना होगा, ढाई होगा, तो बस ढाई की वृद्धि हो जाएगा ये वाला आंसर, समझ गए। तो बस ऐसे करना होता है। अगला सवाल, जैसे कि यहां पे थोड़ा सा केवल स्लाइटली मैंने चेंज किया है, बोला है एक सौ छप्पन क्रमागत संख्याओं का औसत एक सौ 178.5 है। यदि अगली सात संख्याओं को शामिल कर लिया जाए तो नया औसत क्या होगा? यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे वृद्धि नहीं पूछा है कि औसत में वृद्धि कितनी होगी, बल्कि नया वाला औसत पूछ दिया है कि वो कितना होगा। तो देखिए कुछ नहीं करना है, अगली कई को संख्या शामिल किया है, अगली सात संख्या शामिल किया है। सात का आधा कितना होगा? सात का आधा होगा मेरे प्यारे साथियों थ्री पॉइंट फाइव, तीन पॉइंट पांच, ठीक है। तो बस तीन पॉइंट पांच की वृद्धि होगी। तो एक सौ अठहत्तर पॉइंट पांच आपको दिया है पहले से औसत, उसमें तीन पॉइंट पांच को हम जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा? आप जोड़ेंगे तो ये सब लिख के नहीं जोड़िएगा, पॉइंट फाइव और पॉइंट फाइव को पहले जोड़ दीजिएगा तो एक सौ अठहत्तर पॉइंट फाइव था तो एक सौ उनासी हो जाएगा, और इसमें से जो तीन बच गया तो ये कितना, एक सौ बयासी, तो एक सौ उनासी प्लस तीन बराबर एक सौ बयासी हो जाएगा इस सवाल का आंसर ऑप्शन नंबर ये। तो बस ऐसे करना होता है, ठीक है, इतना आसान है। तो चलते हैं आगे। जैसे कि यहाँ पे बोला है तीन के पांच लगातार गुणजों का औसत चौबीस है, और ये सब जो है आया कहां से है, ये सब कहां से आता है, आपको थोड़ा सा एक झलक वो हम दिखा देते हैं, तब जो है आपको ज्यादा क्लैरिटी आएगी। तब हम ये सब तीन के पांच लगातार गुणजों का ये सब जो है सवाल हम करेंगे। तो चलते हैं थोड़ा सा इसके बारे में जानने। जैसे कि मान लीजिए कि आपको, मान लीजिए कि पांच छह सात, तो ये कितनी संख्या है? आप बोलेंगे तीन संख्या है। इनका औसत कितना है? तो आप अपने हिसाब से पांच छह ग्यारह सात अठारह करेंगे, अठारह बट्टा तीन तो कितना, छह हो जाएगा, इसका औसत छह हो जाएगा। ये लगातार तीन संख्याएं हैं भाई, लगातार ही तो है, एक से शुरू करें या फिर लगातार कहीं से भी करें। कई लोगों को यहां पे कंफ्यूजन हुआ होगा कि एक से शुरू कीजिए, नहीं, एक से शुरू करेंगे तो वहां पे बोलेगा कि एक से लगातार इतना संख्याओं का जो औसत इतना है, लेकिन लगातार का मतलब ही होता है कहीं से वो शुरू करे, उसके बाद से लगातार होना चाहिए, ना कि कहीं बीच में डिस्टर्बेंस होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए पांच छह सात हम लिए हैं, लगातार संख्या है, तीन लगातार संख्या लिए हैं, तो यहाँ पे छह पांच ग्यारह सात अठारह औसत हमारा छह हो गया। अब इसी में कल को हम कहें कि पांच छह सात जो है पहले से ही संख्या दिया हुआ है, और इसी में अगली मान लीजिए कि दो संख्याओं को हम इस शामिल कर दें तो औसत में क्या परिवर्तन होगा। तो आप खुद बताइए, पांच छह ग्यारह सात अठारह आठ छब्बीस नौ पैंतीस, तो योग हमारा पैंतीस आ गया। कितनी संख्याएं हैं तो पांच हो गया, तो पैंतीस में मेरे प्यारे साथियों पांच से भाग मार देंगे तो कितना, सात आ जाएगा, क्या आ जाएगा। तो आप देखेंगे कि हमारा जो औसत में परिवर्तन हुआ है वो कितना, एक का वृद्धि हुआ है, एक का वृद्धि हुआ है। लेकिन यहाँ पे जो हम तरीका निकाले हैं उससे क्या करें कि अगली कई गो संख्या को शामिल किया है, सात तक तक पहले से था, अगली दो संख्या को शामिल किया है, तो हम क्या कर रहे थे, जय गो संख्या को शामिल किया है बस उसको आधा कर दीजिए, यानी कि दो से भाग मार दीजिए और जितना आएगा उतना उसमें जोड़ देंगे पहले वाला औसत में। या फिर ऐसे समझ सकते हैं कि पहले जो औसत था उसमें उतना की वृद्धि हो जाएगी, तो दो में दो से भाग मार दिए या फिर आधा कर दिए तो यहाँ पे एक आया, तो एक का औसत में जो है वृद्धि हो रहा है हमारे हिसाब से भी और इस वाले हिसाब से भी, जैसे कि हम यहाँ पे जोड़ कैसे किए, ठीक है। तो बस ये वाला चीज ही यहाँ पे जो है कॉन्सेप्ट बनाता है और इसी कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल हमने पिछले क्वेश्चंस में किया है। तो ये जैसे कि मान लीजिए कि कोई जरूरी नहीं कि यहाँ पे कोई बड़ा बड़ा नंबर भी आप ले लीजिए, जैसे कि मान लीजिए कि एक सौ छप्पन, एक सौ संतावन, एक सौ अंठावन, ये एक सौ उनसठ, एक सौ साठ, तो ये लगातार संख्याएँ हैं और इनका कहे कि भाई औसत हमारा एक सौ अंठावन है, और फिर कहे कि अगली पाँच संख्याएँ चाहे अगली दस संख्याएँ, कितनों संख्याएँ बोले उसमें जोड़ देंगे तो औसत में क्या परिवर्तन होगा। तो क्या करेंगे, अगर मान लीजिए कि अगली दस संख्याएँ जोड़ेगा तो दस का आधा कर देंगे तो कितना, पाँच आएगा। तो जो औसत हमारा पहले वाला होगा उसमें पाँच की वृद्धि हो जाएगी। बस यही होता है आंसर यहाँ से निकालने का तरीका। अब आते हैं, ये तो जो है ये लगातार संख्या है, तो ये तो थोड़ा सा हलवा टाइप का है, तो ये जो है आप समझ गए होंगे। थोड़ा सा इस कॉन्सेप्ट को फर्दर एक्सटेंड करते हुए हम यहाँ पे जैसे कि मान लीजिए कि तीन, तीन से शुरू करते हैं, तीन का पारा लिखते हैं, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ, तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, पाँच तक हम पढ़ा लिख दिए तीन का। और यहाँ पे आप देखेंगे कि एवरेज कितना है, तो आप बीच वाला निकालने वाले तरीके से एवरेज पकड़ लिए होंगे कि एवरेज जो है नौ होगा। अरे भाई जब डिफरेंस सेम है तो वो भी तरीका हम बता दिए हैं कि एवरेज जो है बीच वाला होता है, अगर number of observations odd number में हो तो। तो यहाँ पे आप देखें कि एवरेज जो है, या फिर ऐसा भी आप जिसको नहीं बुझा रहा वो जोड़ कर देख ले कि एवरेज कितना आ रहा है, तो इसका एवरेज जो है नौ आएगा। अब इसमें कहे कि भाई हम तीन के पाँच लगातार गुणजों का जो है औसत हम बता दिए हैं कि नौ है, लेकिन अब इसमें क्या करेगा कि कहे कि तीन ही के जो है अगला पाँच या फिर अगला दस गुणज को अगर हम उसमें जो है जोड़ देते हैं तो औसत में क्या परिवर्तन होगा या फिर औसत में नया औसत क्या होगा, ऐसे भी कह सकता है, पहले औसत दे देगा और नया औसत पूछ देगा आपसे। तो देखिए मान लीजिए कि हम यहाँ पे अगला एक गुणज और जोड़ देते हैं, तो तीन पच्चे पंद्रह, तीन छक अठारह अगला गुणज होगा। तो आप देखेंगे कि जब हम इसमें जोड़ दिए अठारह, अगला गुणज जोड़े हैं, तो यहाँ पे एवरेज कितना होगा नया वाला, तो जरा बताइए, अठारह तीन इक्कीस बट्टा दो यानी कि दस पॉइंट पांच जो है यहाँ पे एवरेज होगा। अब ये किसी को नहीं बुझा रहा है तो भाई हम क्या किए एवरेज निकालने में first plus last by two भी हम कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे डिफरेंस सेम है। तीन का गुणज हो मतलब मल्टीपल इंग्लिश में बोलते हैं उसको, किसी का भी मल्टीपल हो तो उसको जो है लगातार जब डिफरेंस सेम होगा, क्योंकि पहाड़ा में यही तो होता है, तो यहाँ पे डिफरेंस सेम होता है जब, तो हम एक तरीका ये भी है कि first plus last by two हम कर देते हैं, तो वैसे जो है एवरेज हमारा आ जाता है। तो हम वही वाला यहाँ पे किए हैं। हालांकि ये जो है पिछला क्लास में हम बता दिए हैं आपको, जो है उसको जो है देख सकते हैं। तो अठारह तीन इक्कीस बटा दो दस पॉइंट पांच हमारा एवरेज हो गया। पहले कितना था, पहले आप बोलेंगे नौ था, नौ से कितना बढ़ गया, आप बोलेंगे एक पॉइंट पांच बढ़ा है तभी ना दस पॉइंट पांच हुआ है। तो आप खुद बताइए, हम ये वाला जो तरीका बताए हैं कि अगला कै गो संख्या को शामिल किया है, तीन के अगले कितने गुणज को शामिल किया है, तो आप बोलेंगे एक गुणज को हम शामिल किए हैं अठारह को। तो हम क्या बताए थे कि जय गो गुणज शामिल करेगा अगला, जय गो संख्या शामिल करेगा अगला, यहां पे गुणज की बात हो रही है तो यहां पे गुणज बोलेगा, तो हम क्या करेंगे उसका आधा कर देंगे। तो कोई बच्चा कहेगा कि एक गुणज यहां पे आप शामिल किए हैं तो एक का आधा कर दीजिए एक बट्टा दो, जो कि पॉइंट फाइव आएगा, लेकिन यहां पे तो नहीं हो रहा है। तो वही तो हम यहां पे सिखाने के लिए इसको जो है लिखे हैं, जब यहां पे तीन का गुणज हो, पांच का गुणज हो, जितना का मतलब गुणज की बात करें तो हम जो है देखते हैं तीन का गुणज होगा तो डिफरेंस कितना होगा, हर दो टर्म के बीच कितना का डिफरेंस होगा, तीन का ही डिफरेंस होगा। तो हम उसमें जो है तीन गुणे यहां पे एक बट्टा दो कर देंगे। तीन से गुणा केवल कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, अगला एक गुणज को शामिल किए हैं तो उसका तो आधा कर ही रहे हैं, लेकिन तीन से हम यहां पे गुणा कर दे रहे हैं ताकि हमारा आंसर जो है सही आए। तो यहां पे तीन बट्टा दो बन जाएगा और इसका जब आधा होगा, तीन बट्टा दो का मतलब ही होता है वन पॉइंट फाइव, तो यहां की वन पॉइंट फाइव की जो है वृद्धि हो रही है।
कुछ आगे इसको हम समझते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि कहेगा बारह, उन्नीस और फिर आपका छब्बीस, बारह, उन्नीस, छब्बीस, इनका एवरेज आप खुद बताइए कितना होगा। तो एवरेज आप देखेंगे तो उन्नीस होगा। फिर कहेगा कि इसमें जो है अगले दो टर्म को शामिल और कर देते हैं, ऐसे ही बोलेगा कि 12, 19, 26 ऐसे ही लगातार संख्या दी हुई है और अगले दो टर्म को या पांच टर्म को या फिर जितना उसका मन करे शामिल कर देगा और फिर नया औसत पूछ देगा आपसे, या फिर औसत में कितना परिवर्तन होगा वो पूछ देगा। तो आप देखें कि हम जैसे कि इसमें दो टर्म और शामिल कर देते हैं, तो यहां पे 12 7 19 33 एक हो जाएगा और एक इसके बाद अगला टर्म 40 हो जाएगा। तो आप देखेंगे कि यहां पे तीन दो पांच, अब औसत कितना हो जाएगा, अब औसत 26 हो जाएगा। तो पहले औसत कितना था, पहले औसत 19 था, तो 19 से 26 होने में कितना का वृद्धि हुआ है, आप बोलेंगे 7 का वृद्धि हुआ है। लेकिन हम तो बताएं कि जितना टर्म जो है बढ़ा रहा है, जुड़ रहा है, उसका आधा कर दीजिए। तो कितना टर्म जोड़ा है, आगे दो टर्म जोड़ा है, तो उसका आधा हम किए तो एक ही आएगा। लेकिन अभी हम आपको बताएं हैं कि जितना डिफरेंस है दो टर्म के बीच, यहां पे डिफरेंस कितना है, तो आप बोलेंगे सात का डिफरेंस है, हर जगह सात का डिफरेंस है। तो यहां पे सात से आपको जो है गुणा भी करना होगा, यानी कि कहने का मतलब है कि सात गुणे दो बट्टा में दो, तो दो से दो कट जाना है और 19 में सात ये जो आया हमारा जुट जाएगा, तो 19 7 26 हम यहां से एवरेज निकाल सकते हैं। आया सबको समझ में? बोलिए बोलिए, ठीक है। तो चलते हैं अब जो है कुछ आगे यहां पे सवाल जो हमने लिख रखा है उनको जो है सॉल्व करने। जैसे कि यहां पे तीन के पांच लगातार गुणजों का औसत 24 है, यदि, और हां जिनको यहां पे समझ ये वाला जो अभी हम बता रहे थे पूरा राम कहानी वो नहीं आ रहा होगा तो कोई भी बात नहीं, घबराने की बात नहीं है। अगर आप क्वेश्चन से समझेंगे तो क्वेश्चन से ज्यादा समझ आता है, वो तो बस मतलब उंगली पकड़ के चलने की बात हुई। क्वेश्चन आप समझेंगे तो यहां से आप ज्यादा क्लियर हो पाएगा आपको। तो देखिए बोला है तीन के पांच लगातार गुणजों का औसत 24 है, यदि अगले छह गुणजों को शामिल कर लिया जाए तो नया औसत क्या होगा। तो देखेंगे आप कि भाई तीन का जो गुणज होता है तो हर दो कॉमन, हर दो टर्म के बीच डिफरेंस कितना होगा, तीन ही का होगा।
तो आपको यहाँ पे कितना शामिल किया है, अगले छह गुणजों को शामिल किया है, तो छह बटा में दो तो करेंगे ही, लेकिन डिफरेंस चूंकि हर दो टर्म के बीच में तीन का है तो हम यहाँ पे तीन से भी मल्टीप्लाई करेंगे। तो आप कटा दीजिए, कटने के लायक है तो, तो आप देखेंगे दो से तीन बार में कट जाएगा छह, तीन तिया नौ, यानी कि जो हमारा एवरेज आएगा my dear वो पुराने वाले एवरेज से नौ ज्यादा होगा। तो पहले एवरेज कितना था, चौबीस था, तो चौबीस में नौ जोड़ेंगे तो एवरेज कितना हो जाएगा, तैंतीस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ठीक है, तो तैंतीस हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। अब चलते हैं एक ये लास्ट सवाल आज के क्लास का। पांच के तीन लगातार गुणजों का औसत दस है, यदि अगले एक गुणज को शामिल कर लिया जाए तो नया औसत क्या होगा? आप इस क्वेश्चन को पहले जो है खुद से ट्राई कीजिए, बन जाएगा, हम ही बता दें। चलिए कोई बात नहीं। पांच के लगातार, हाँ तीन लगातार गुणजों का जो औसत है दस है, तीन लगातार का बोले बीस लगातार का बोले उससे कोई मतलब नहीं है। हमको यहां पे देखना है कि अगला कै गो शामिल कर रहा है, तो अगला एक ही यहां पे गुणज शामिल किया है, तो यहां पे एक बट्टा दो करेंगे। लेकिन देख लीजिए कि पांच का यहां पे गुणज की बात हो रही है, तो यहां पे पांच से गुणा भी करना होगा, तो पांच बट्टा दो बन जाएगा। पांच बट्टा दो का मतलब क्या होता है, टू पॉइंट फाइव होता है, ठीक है। तो यानी कि हमारा जो नया औसत आएगा उसमें 2.5 की वृद्धि होगी। तो पहले औसत कितना था, आप बोलेंगे 10 था, तो 2.5 इसमें जोड़ेंगे तो कितना 12.5 हो जाएगा क्या? तो इस सवाल का जो उत्तर होगा 12.5 हो जाएगा इसका आंसर। तो इन टाइप के सवालों को जो है ऐसे करते हैं। उम्मीद करते हैं सबको जो है समझ में आ गया होगा, और जिनको नहीं समझ में आ गया है तो वो जो है एक बार फिर से इस क्लास को देखेंगे, और जहां पे डाउट होता है आपको पूछने की पूरी आजादी है। वैसे भी बहुत ही जल्द आजादी दिवस आने वाला है 15 अगस्त, तो इस क्लास को इतना ही पे दी एंड करते हैं। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.